तो हम जो वहाँ हम लोग
नहीं वही बोल रहे हैं। रेडी। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं अभिषेक कुमार। बिहार पंचायत चुनाव के नौवें चरण का परिणाम आ गया है। इस वक्त बांका के फुल्लीडुमर प्रखंड में हम हैं और जिस पंचायत में इस वक्त मौजूद हैं, इस पंचायत का जो दृष्टिकोण है वो हमने चुनाव के समय और उससे पहले सात निश्चय योजना की जांच के समय में भी दिखाई थी। कई गांव में तब्दील, छोटे छोटे तब्दील में ये bhitiya पंचायत बटा हुआ है और विकास के जो पैमाने हैं अभी तक ये पंचायत बड़े पैमाने पर विकास से वंचित है। लेकिन खुशी की बात है कि बदलाव हुआ है और यहाँ की कमान अब बबीता देवी को मिल गई है, बबीता भारती को मिल गई है और उनके साथ प्रतिनिधि जुड़े हुए हैं जितेंद्र जूनियर जी। पंचायत के जो लोग हैं, आप देखेंगे अलग अलग गांव के लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं और हम सबसे पहले बबीता भारती जी से ये जानने की कोशिश करेंगे कि जनता का जो अपार समर्थन इन्हें मिला और जिस बड़ी मात के साथ इन्होंने अपने प्रतिद्वंदी को मात दी, दूसरे नंबर पर यहाँ की निवर्तमान मुखिया रही थी, तो किस तरह जनता का आभार व्यक्त करती है और आने वाले समय में पंचायत का जो दृष्टिकोण है, पंचायत का जो विकास है, वो किस पैमाने पर होगा। बहुत बहुत स्वागत मैडम आपका। सबसे पहले तो तमाम जो bhitiya की जनता है उसने आशीर्वाद अपना दिया, अब आप किस तरह जनता की अपेक्षाएं और आशाओं पर खड़ी उतरेंगे?
बोलिए। सबसे पहले मैं जनता को धन्यवाद देता हूँ।
बस बस बोल दीजिए।
सबसे पहले जनता को धन्यवाद देता हूँ। बबीता भारती मेरा नाम हुआ।
तो कैसा काम होगा? आप देख रहे हैं काम के चक्कर में ही बदलाव हो गया bhitiya में, आप बढ़िया काम करेंगे?
जी।
अब इनके प्रतिनिधि हमारे साथ जितेंद्र जूनियर जी जुड़ेंगे और बातचीत करेंगे, जानेंगे कि आखिर bhitiya में जो जीत का कारण रहा, सबसे बड़ा फैक्टर जो रहा वो क्या रहा। जितेंद्र जूनियर जी, bhitiya में कई प्रत्याशी चुनावी मैदान में उतरे हुए थे और आपको विजयश्री की प्राप्ति हुई, वजह क्या मानते हैं?
सबसे पहले मैं आपके चैनल को आभार व्यक्त करता हूं और साथ ही मैं इस bhitiya पंचायत के सभी सभी हमारे जो मतदातागण हैं, मैं उनको इस जीत की जो बधाई है मैं मतदाताओं मैं मतदाताओं को देना चाहूँगा, क्योंकि इसमें बहुत बड़ा मतदाता जो हमें ये भार दिया, इसके लिए मैं बहुत बहुत आभार हूँ मतदाताओं का। और ये जो जहाँ तक हमारी जीत की बात है, ये हमारी जीत नहीं है बल्कि जनता की जीत है। कारण ये है कि लोग bhitiya पंचायत में मान सम्मान के लिए काफ़ी त्रस्त था और जिसके वजह से हमें लगता है कि हमें चुना गया। और विकास कार्य जो रहा है bhitiya पंचायत का, वो भी स्थिति ठीक नहीं रहा है। मैं उस पर ज़्यादा टीका टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा। क्यों
चलिए, आप नहीं करेंगे, लेकिन मुझे पंचायत की स्थिति पता है। अगर आप bhitiya के पहले मुखिया के पास जाते तो वो अपना काम कराने के लिए किसी ऐसे व्यक्ति के पास, किसी ऐसे व्यक्ति का नाम लेते थे जो समझ में नहीं आता था कि मुखिया आप हैं या कोई और। और इस बात को यहाँ की जनता भी स्पष्ट रूप से जानती है। जनता बदलाव कर चुकी है। अब जनता की क्या अपेक्षाएं हैं यहाँ की जो नवनिर्वाचित मुखिया बबीता भारती है उनसे?
जनता जो कुछ बदलाव होना चाहिए नया, जैसे बबीता भारती आया सामने में, बहुत पंचायत हम लोग बदलाव के।
बदलाव की उम्मीद है आप लोगों को? बदलाव होगा जी?
हाँ बदलाव हो गया।
क्या क्या अच्छा प्राथमिकता किन चीजों को आप लोग दीजिएगा? सबसे बड़ा समस्या आप लोगों का क्या है ये बताइए। सबसे बड़ा दिक्कत क्या है bhitiya और आपके गांव का?
हमनी गाँव के कुछ नहीं दिक्कत है सब ठीक है सब ठीक चलेगा।
सब ठीक चलेगा?
हाँ।
आप लोगों को पेंशन मिलता है अभी?
हाँ मिले छै।
पेंशन मिलता है, बिल्कुल। आप बताएं जितेंद्र जी, कई अपेक्षाएं हैं जनता की और खास तौर पर शिक्षा से लेके स्वास्थ्य तक और उसके बाद नल जल सहित गली नली योजनाएं, कई तरह की योजनाएं आप लोगों को काम करने का मौका मिलेगा। और बहुत सारे गांव हम ऐसे जगह भी गए जहां तक अभी पहुंच मार्ग तक स्थापित नहीं हो पाया है। ये सब आपकी प्राथमिकताएं रहेंगी और किस तर्ज पर इसको काम करेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। ये बहुत से गांव हैं हमारे पंचायत में जहां की पानी अभी तक उपलब्ध नहीं है, वो भी पीने का पानी। सड़क भी उपलब्ध नहीं है। बहुत ऐसे गांव हैं जहां की घर से निकलने का जगह नहीं है, ऐसा भी है। और शिक्षा से जुड़ी जहां तक बातें हैं, वो शिक्षा तो हमारा बहुत खास प्राथमिकता रहेगा, क्योंकि मनुष्य के जीवन का बहुत बड़ा वो अंग यानी उसको बेस कहा जाए शिक्षा है, उस पर भी मेरा बहुत।
एक आरोप लगता था चुनाव के समय में, तकरीबन जितने प्रत्याशी थे ये आरोप लगाते थे कि भ्रष्टाचार बहुत है पंचायत में। तो मैं ये एक्सपेक्ट करता हूं आपसे कि उस भ्रष्टाचार के खात्मे के लिए क्या पहल की जाएगी आपकी ओर से, चाहे प्रधानमंत्री आवास योजना हो या फिर राशन कार्ड से लेके तमाम तरह शौचालय की जो योजनाएं हैं, उन सब योजनाओं में रिश्वतखोरी ना हो, इसके लिए क्या करेंगे?
इसके लिए मैं खरे उतरने का प्रयास करूंगा। और है क्या कि जहां ये रिश्वतखोरी की जहां तक बात है, मेरी पैनी निगाह रहेगी उस पर और हम प्रयास करेंगे कि ये भ्रष्टाचार मुक्त हमारा पंचायत हो।
बिल्कुल, देख रहे हैं आप, बड़ी बात है और बड़ी बात कही है bhitiya पंचायत के नवनिर्वाचित मुखिया बबीता भारती के प्रतिनिधि जितेंद्र जूनियर जी ने कि पंचायत में भ्रष्टाचार अगर कहीं होगा तो उस पर पैनी निगाह रहेगी और जो लोग इसमें सम्मिलित होंगे उनके खिलाफ कार्रवाई भी कराई जाएगी। साथ ही साथ इन्होंने कहा कि पंचायत के लोगों को पूर्ण विकास का सरोकार मिले, इसको हमने प्राथमिकता के तौर पर लिया है और जिस उम्मीद के साथ bhitiya की जनता ने मुखिया की ताज इन्हें दी है उस पर पूरी अपेक्षा के साथ खड़ा उतरने का प्रयास करेंगे। बने रहिए हमारे साथ बिहार पंचायत चुनाव की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए। कैमरा पर्सन दिलीप कुमार के साथ मैं अभिषेक कुमार।